आर सीटों और दोज सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिये है अभी इस्तितियां बन रही है आड़ जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर करके इस्तिती जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और नेजन आप इस पूरी खबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहालोग सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में जारकन म हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें में ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमें में पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमें की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहल पर दावेदारी ठोकी गई है राजी सम्वाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बरतमान में हैं अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग स पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़धा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स पार्टी के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक पुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल म पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप को बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है। देखिए यहां जो जारखंड में 14 लोकसभा सीट अभी बरतमाने हैं। अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है। अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोकसों हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाद और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। धारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाद के कंगरेस के मली कार्जुन खर गए। उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं, मंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही हैं, आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं, दो सीटों को लेकर पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानक जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लडने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लडने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता द लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोक हो पाईगा देखिए यहां जो जार्खण में च्वदा लोकसभा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीडिपी में हुआ है उनके सीट का ज दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रही है तो कुल मिलाकर करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट प पर भी लडने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान्ट से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखे यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बतमान में है कुल मिलाकर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट, छार सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले, अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धक है कंगरेस के, मली कारजुन खर गए, उनके साथ मुक्वंतरी चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी, उनमें इनका जो सीट का दाव जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है, बिहार है, आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है, अभी चाकाईसी बिधायक है, जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे है, बंगाल में दावा कर हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है, आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं, दो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है, तो कुल मिला का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, ग जेमेम ने सिर्फ जारकन में बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोग सबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा? पाटी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मली कारजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक चीत यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है अपने दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के इस चीती जो है अभी यह ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुबार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है व और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सभा चुना हो जैमेम ने जार्खन में छै सीटों पर दावा ठोका है जैमेमें जार्खन में 6 सीट के साथ ही ओडिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जैमेम ने द आरखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी ही है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोकसभा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो बारह बीजेटी के बास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोकस हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चुछ सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजिपी में हुआ है। बाबुलाल मराणी का मिले बीजिपी में हुआ है। बाबुलाल मराणी का मिले बीजिपी में हुआ है। बाबुलाल मराणी का मिले बीजिपी में हुआ है। यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है। इसे फहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी। उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी। लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है। राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें। नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है। जेमेम की तरफ से। क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा। देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्तमाने हैं। अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर हैं। अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीप हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देख तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है शुकरिया तमाम जानकारी के लिए जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मुल कि एसके पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसाँ वहां के सांसद है अगर बात करें तो स्केड नमर पर चार लोक तो हमें सकेड दूसरे नमर पे था ये कोडर्मा घंबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दोस सीट पर दावा कर रहा है जारकन ब मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमार्सी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मो करेंगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस मी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार अ अज़र बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा मे दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जे उनजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोग सबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस के आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग्द दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखे यहां जो जारखण में 14 लोग सेट अभी बर्तमान में है कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरी नमर पर था ये पोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छागसी यहां दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर सुमिस कुमार नहीं है नितिश कुमार अलग हो गए है ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरे जना आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत ब बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम क की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बा से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोकसभा सीट अभी बतमाने हैं अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो बारह बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का इधात है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका ज जो दखे तो चाब सिट यहां दावा कर रहे हैं वंगाल में दावा कर हैं उरी इसा में बेकि downtime ऑगग यह डही दो सिटह मिला करकर के सिति जो है अभी जो रूबा छेक नहीं है चिक लागातार बयानबाजी हो रही है तिनों Πार्टियों के और जिस्तर से इंडिया कटबं पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानका पर अपना लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोक पिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ झारकन में बल्कि बिहार की जैमूई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम में पश्रिम बंगाल की जार, ग्राम, और इशा की मयूर भन्ज और क्योंजर सीट पर भी लडने की बात कही है यान लोगसभा चुनाव को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसभा चुनाव में जमेम की तरफ से छह सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरेन ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर् पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में चौदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्टमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक का सीट है विजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरी नमर पर था यह कुडरमा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबूला- चमपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासनी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बि करके उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर मम तो शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जार्खन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जार्खन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जार्खन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार्खन पर दावेदारी जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरि पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से हो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में 14 लोगसबा सीट अभी बतमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पा कोडर्मा, घर्माद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देख है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो ऑण चाग सीति यहां दावा कर रहे हैं भंगाल में दावा कर रहे है अब देखें तो शीटों को लेकर निष्की तवर पर जो शीटों कर रही है और जिस तर ऐस इंडिया कट बन्धन का सूर मिल रा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो जो बिल्कुर ने जनाप इस पूरी में छह सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दा ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गय है इसे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमांट से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा घनबाद, हजारीबाद और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो इस्टितियां बन रही है आड़ जेडी भी अपने दावा ठोक रहे है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटवंधन का दूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना पर नजब बनाए रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबाचनाओं जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में 6 सीट के साथ ही ओरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जम्म की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओ में जम्म की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी म उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अ अब देखना है कि लगातार बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबाचनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के सा पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर दे है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडिवी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमें ने दुमका, राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उ लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग स पाटी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंतरी चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थ फार्खरमकर के त्रिलशा में के साथ बारु दॉर्स देखे कैने वह से हुआ है रही है तो पुल मिला करके इस दिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार भ्यान बार्जी हो रही है इनों पाटियों को ओर ते और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था, नितीज कुमार अलग हो गए है, उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं, तो इस सितिया ठीक नहीं है, अब जैमें में जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है, जैमें ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई, इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है, आपको बता दे, जैमें ने सिर्फ जारखन दी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसके साथ जैमें ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी पर भी लड़ने का दावा ठोका गया है, इसे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है, राजी समवात दाता, निरंजन जेमें की तरफ से, क्या लगता है, सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा? और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले, बीडिपी में हुआ है, उनके सीट का दावा है, उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा की है, कं अब को याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कौमास्ती निर्दलिये है, अभी चाकाई सी बिधायक है, जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहा है, मंगाल में दावा कर रहा है, उरीसा में भी द चिक नहीं है, चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पाटियों के और से, और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का दूर मिल रहा था, नितीज सुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनट जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अ चुकि लगातार बनाए रखे, बहुत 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 शुकरिया तमाम जानकारी के लिए, और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ, जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है, जेमें में जारकन में 6 सीट के सा जारकन में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है, जेमें में दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई, इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशितपूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है, आपको बता जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरप से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आथ मतादे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरप से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलिक आर्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ति निर्दलिये है जारखर मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक है हो तो कि पुल मिला कर के इस चिती जो है अभी इहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था मितीश कुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए है तो इस इंडिया ठीक नहीं है अब दिखना यह है कि लगातार जो भी अंडिया ठीक नहीं है पंजाब के साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वाग सीट भी बर्तमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निरदलिये है तो कुल मिलाकर कि इससी जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार व्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तिया ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बतादे जहां लोगसबा चुनाओ जेएमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बातमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है विजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी क पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीक आर्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंप तो कुल मिलाकर कि इस चीती जो है अभी यहां ठीक नहीं है ऐध है चुकी लगातार बियानबाजी हो रही है तिनों पार्टी के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था मितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनटजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए है तो इस तिजिया ठीक नहीं है अब दिखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहां में ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसे के साथ जेमेम ने पश्यम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूरभंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसबाचुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अग्पुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनू गोपाल और जो राष्टी अजग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तोर पर जो इसितियां बन रही है आरजएडी भी अपने दावाठों करें के उधर कॉंगरेस भी दावाठों करें है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी ख सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन्डी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है या सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिं जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरी नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी BGP में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजग कंगरेस के मलीक आरजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पह जो ठीटों को लेकर निष्टीत वर अपर जो इस्टितियां बन रही है आरजेडी भी अपने दावाँ ठोगरेगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस में दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके स्थिती जो है अभी यह धीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टीओं के ओर से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेरजन आप इस पूरी साथी ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसमा सीट पर भी दावा ठोक दिया ह आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगत है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खड में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बतमाने है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा जिमें बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे ह सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले वीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि है कंगरेस के मलीकार उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरिन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन म पुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक चित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निष्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जडी भी अपने बंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस्तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलको न जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशितपूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की ती उस दरम्यान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं वाफ पाई थी लेकिन अबच और चीटों पर दाविधारी ठोकी गई है राची समवप दाता धरा निरंजन सिंग अधिग जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग स्वा हमें स दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा र बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज को आसनी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर पुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पार्टियों को और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था मितीस कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जहारकन में छह सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में छह सीट के साथ ही औरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वाद सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेटी में ह हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरें के साथ बास्चित हुई थी उनम कि इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो शास्टीत यहां दावा कर रहा है बंगाल में दावा कर रहा है उरिता में भी दावा कर रहा है अब देखें तो सीटों को लेकर निष्टी तवर पर जो इस्तितिया बन रही है आरजेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीस कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुल नेरजन इस पूरी खबर पर नजब बनाये रखिए बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में जारकन में 6 सीट क जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें में ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमें में ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भ पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओं में जेमें की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावधारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े है निरंजन छे सीटों पर दावधारी पेश की गई है जेमें की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जवराष्टी अज़ा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरगे उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपर इ जो पडूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाईसी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्पंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग गुरूख अपका लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है कि लगातार जोगातार बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमह गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए कर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओं में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मुल पर दोसरा जो राजमहल का सीट है विजक आन्जन सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग को हमें सकेड़ दूसरे नमर पर था ही कोडर्मा घंबाद हजारी बाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट depred जारखन घंजका बंब गास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीका अर्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन्स मुक्पंत्री चंपरी स्वरिन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधाय पुल मिलाकर देखें तो चाक चीत यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो सीटों करें दो सीटों को लेकर के उधर सॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाक करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भ जारी खबर सियासत से जुडिवी आपको बता दे जहां लोगसबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अबी बर्तमान में है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ा कि हैं कंगरेस के मली कारजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ति निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटी या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें मे दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें में ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी ल यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमें की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी संवब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता ह सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग सब्सक्राइब अगर आप देखे तो वारा जिवें बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनक कि इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश को मातनी निर्दलिये है अब इस चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो पुल मिलाकर कि इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के म और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए कर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओं में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाईगा? पाटी का मिले अभी बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़्धा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंतरी हैमन मुक्पंतरी चंपरी स्वर तो पर तो को अभी देखे तो कुल मिला कर कि इस्टी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार व्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब दिखना है यह है कि लगातार जो बिल्कोर नेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारखन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा जार्खन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मली कारजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है, आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है, दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है, तो कुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जहारकन में छह सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में छह सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़धा के हैं कंगरेस के मलिक आर्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश को मात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्टीत यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टीत वर पर जो इस्थितियां बन रही है, RJD भी अपने दावा ठोकर ही है, दो सीटों को लेकर के, उधर कांग्रेस भी दावा ठोक रही है, तो कुल मिलाकर के इस्थिती यह以前 यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग गुरूख अपका लिए हैं तो इस तिजिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जोगे अनगातार बिलकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहाँ जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के तांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छात सीट यहाँ दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर रहे है और इसंटित के लगातार बयान वाजी हो रही है और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का सूर मिल रहा था नितीٹ कुमार अलग हो गह, उधर ममताबनर जी पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कंगरिस के पास है लुसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसाथ है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें पर उसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्थी निदलिये है अभिशा का इसी बिधायक है जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छास्टित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेंगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल म पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी पिधनी के लिए और इस वक्ती भड़ी खबर स्यासत से जुरी वी आपको बता दे जहां लोघ सेवत चुनाओ TRAC, JMMM ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाव को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसबाचुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बत मानने है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था हिए सब्सक्राइब के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बि करके उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहु सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं लडने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरें ने कॉंग्रिस की आलाकमा से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमियम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में चौदा लोग स्वाग सीट अभी बर्तमान में है अगुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के बास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट, छार सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के, मलिकार जुन खरके, उनके साथ मुक्वंतरी चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी, उनमें इनका जो सीट का दावा है, जो परूसी राज बंगाल है, और उरिता है, बिहार है, आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है, अभी चाकाईसी बिधायक है, जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे है, बंगाल में दावा कर रहे है, उरिता में भी दावा कर रहे है, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है, और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था, नितीश कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनर जी का रूख अलग है, पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वो अभी अलग रूख अपना लिए है, तो इस तितिया ठीक नहीं है, अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाए रखे, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आप बता दे, जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है, यानि लो जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है, इससे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाखमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है, राजी स सित्य हो पाईगा? अभी बीजीपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है उन पर लिक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग हैं कंगरेस के, मली कार्जुन खर गया, उनके साथ मुक्पंत्री हैमन, मुक्पंत्री चमपाई सोरेन के सा उनके सीट का दावा है, जो परूसी राज बंगाल है, और उरिसा है, बिहार है, आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है, अभी चाकाई से बिधायक है, जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च् तो पुल मिलाकर के इस चिती जो है, अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पार्टियों के और से, और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था, नितीश कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनर जी का रूख अलग है, अब शुकरिया तमाम जानकारी के लिए जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है, यानि लोगसबा चुना जेम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस के आलाकमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है, राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें, निरं अगर आप देखें तो 12 बीजेटी के पास है, दो एक कंग्रिस के पास है, दूसरा जो राजमाल का सीट है, वीजे हांसदा वहां के सांसद हैं, अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग तो हमें सकेंड दूसरी नमर पर साईए, कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाद औ चत्रा, इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले, अभी BGP में हुआ है, उनके सीट का दावा है, उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष् जो सुमीष कुमास्ती निर्दलिय है, अभी चाकाय से बिधायक है, जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे है, बंगाल में दावा कर रहे हैं, अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानब जाजी हो रही है, तीनों पार्टियों के और से, और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था, नितीज कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वह भी अलग रूख अपना ल जैमेम ने जारकन में 6 सीट के साथी ओरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1 सीट पर दावा ठोका है, जैमेम ने दिम्कार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई, इसके साथी जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खड में च्वदा लोग स्वाथ सीट अभी बतमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा जिमें बीजेटी के बास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेन नमर पर चार लोग सो हमें सकेन दूस्री नमर पे साइए कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट 6 सीट पर दवा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पाइस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिध करके उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए उधर ममता ब जनाय रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और चितपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंज की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नि पिरेंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार जार्णी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खर गये उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरिस्वरिन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासनी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां स सिटों को ले करके उधर कॉंग्रेस भी दावाठों कर रही है तो कुल मिला करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिलदा था नितीश कुमार अलग हो ग लुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक स लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट प लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोग सबा चुनाओं में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरि सारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग सब्सक्राइब अगर आप देखे तो वारा जेमें बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सी अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी मे हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी का ज़्धा कि हैं कंगरेस के मली कार जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निदलिये है अभी चाकाइस से बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानक जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लडने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जारखन ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लडने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बत की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग स्वाद सीट अभी बतमाने है अगर अगर आप देखे तो बारह बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांज जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके स साथ मुखमंत्री चंपरिस्वरिन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर ने जन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लि को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओं में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट श की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खड में च्वदा लोगसबा सीट अभी बतमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो वारा जेमें बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस क स्केर पास है दूसरा जो राजमहल का सीट वीजेए हांसदा वाहां के सांसर है अगर बात करें तो सके नमर पर चार लोग से हमें दूसरी नमर पर था यह कोड़ेमा घंद्वाद हजारि बाग और चत्रा इंज सीटों और दोज सीट में हर दावा कर रा पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिसा में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो इस्तितियां बन रही है पुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पार्टियों के और से, और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था, नितीश कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनर जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगवत्ती मान का रूख अलग है, वह भी अलग रूख अपना लिए है, तो इस तित्या ठीक नहीं है, अब देखना यहां है कि लगातार जो बिलकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे, बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के इसकूसर वक्त जो बरी खबर सियासत से जुडीवी आपको बता देजाहां लोग सबाचिनाओं जे एमम ने जार्खन में 6 सीटों पर दावा ठोका है, जे ममें जार्खन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1 सीट पर दावा ठोका है, जे ममनें दुमका राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उ लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाद और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी क पर उसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमार्सी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार्स अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंतरी भगमत सीमान का रूख वो अभी अलग गुरूख अपका लिए हैं तो इस तिजिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जोगे अंगातार बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जैमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जैमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बी थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ीवी आपको बता दे जहां लोक सबा चुनाओ जेमेम ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमें ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जमें ने पश्यिम बंगाल की जारखन ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाव को लेकर जमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसबाचुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरें ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्टमान में है अग्पल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर कि इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया गटवंधन का दूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग गुरूख अपका लिए है तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो भी अधर बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखण में 14 लोग स्वा सीट अबी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर रिक्के जा रहा है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलीय है अभी चाकाई सी बिधायक है, जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर जोस्तिति तोर पर जो uस्तितियां बन रही है। जो सीटों को लेकर दो सीटों को लेकर उढ़ार करें विधर कॉंगरिस के ओज श्रमीन करेंटन की ग campo करेंए है। तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त ही बड़ी खबर सियासत से जूरिवी आपको बता दे जहां लोकसबा चुनाओं जेमें ज्जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है ज्जारकन में 6 सीट के साथी उरिषा में 2 और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमें ने दुमकार, राजम पहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा। देखिए यहां जो जारखंड में 14 लोकसभा सीट अभी बर्तमान में है। आप देखें तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेश के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है। विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है। वहां से भी धायक थे हो। ममता बनर जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वह भी अलग रूख अपना लिए हैं। तो इस सिट्या ठीक नहीं है, अब देखा यह है कि लगातार जो पर अनके सीट बनाए रखें। जताई, इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। आपको बता दे, जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है। इसे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है। अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग तो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारिबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधाक है कंगरेस के मलीक आरजुन खरकें। उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेंगें, दो सीटों को लेकर के उधर सौंग्रेस भी दावा ठोक रही हैं, तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुल नेरेजन आप इस पूरी खा साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसभ चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समभड दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवे हैं निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा? पाबुलाल मराणी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुखमंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाय से बिधायक है जारकर मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक है हूँ कुल मिला कर देखें तो चाकीति ज़ह स्पौंग्रेस भी दावा ठोक रही है इस चिती जो है अभी इहां ठीक नहीं है चुकी लगातार वियानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग गुरूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जोड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लडने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लडने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े है निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में 14 लोग स्वाब सीट अभी बर्तमान में है कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि है कंगरेस के मलिकार्जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिये है अबी चाकाइस थी बिधायक है जार्खर मुक्ति मोर्चा के वहाँ से बिधायक थे हूँ कुल मिलाकर देखें तो चाहन सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर हैं ओरिता में भी दावा करता है अब देखें तो चीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्टितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेजना आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्यों जर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसवा चुनाव को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग सबस्टी तवी बतमाने है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए एकोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मली कारजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सिटिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी ने छे सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसमा सीट पर भी दा ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसमा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बताते लोगसमा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में हैं अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें किपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि है कंग्रेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपर इस्वरिन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासनी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर करें उरिता में भी दावा करना है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल ने जन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे कि अलोग सबा चुनाओ जे मंने जार्कन में छासीट के साथी औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बी खुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश को मासनी निदलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देख रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पं और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जे एमेम ने जहारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जे में जहारखन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में 2 और बंगाल विहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने जर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आख बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से हो पाईगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धात हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंतरी चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल ह है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्टीत यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रह हैं अब देखें तो स्टीतों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्टितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अल हैं तो इस्टिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडिवी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन की हजारी बाग और जमशितपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ाद के कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमात्ती निर्दलिये है अभिशा का इसी बिधायक है जाकर मुकिति मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्टीत यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिसा में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो स्टीतियां बन रही है, आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं, दो सीटों को पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जान दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमे और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट भी बतमाने हैं अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर 4 लोग स्वा पार्टी का मिले वीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री हैमन मुक्वंत्री चंपरिस्वर पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरीसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र ब बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन्डी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के बास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग तो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा क नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वह इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेएमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओडिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेएमेम ने दुमका, राजमह गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेएमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दाव को लेकर जेएमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओं में जेएमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान की गई है जेएमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखे यहां जो जारखड में च्वदा लोगसबा सीट अबी बतमान में हैं अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारह बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी कंगरेस के मली कार्जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ति निर्दलिये है अभी इस्तितियां बन रही है आड़ जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर करके इस्तिती जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और नेरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खाबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबाचिनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में जा जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमें में ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमें में ने पशिम बंगाल की जाड ग्र और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोगसबा चुनाओ में जेमें की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इस से फेले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धा कि हैं कंगरेस के मलिक आरजुन खर गे उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आप देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पश्रिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वाग सीट भी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बी पर चत्रा सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ती निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छ तो पुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था मितीश कुमार अलग हो गए उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब क के लिए और इस वक्त की बड़ी ख़बर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जाहां लोग सबाच नाओ जेमेम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारखन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमक राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में ह हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरकें उनके साथ मुक्पंत्री हैमन्स मुक्पंत्री चंपरी स्वरें के साथ बाचित हुई थ देखें तो चाग सीट यहां दावा कर रही है बंगाल में दावा कर रही है अब देखें तो सीटों को लेकर पर जो इस तीतिया बन रही ओर से और जो का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आ के छह सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इस से पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखे यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बत मानने है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घर्माद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलिक आरजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर अपने दावा ठोक रहे हैं तो पुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहां ममता बनर्जी का रूख अलग है, पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है, वो भी अलग रूख अपना लिए हैं, तो इस सितिया ठीक नहीं है, अब देखना यह है कि लगातार जो के अंगातार बनाए रखेंगे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार के लिए, और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जूड़ी वी आपको बता दे जहां लोक सबा चुनाओ, जेम्म ने जारखन में छे सीटों पर दावा ठोका है, जेम्म ने जारखन में छे सीट के साथ ही, ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठ लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जाड़ ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जैमेम की तरफ से छै सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छै सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में च्वदा लोग स्वा सीट वी बतमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिपी में ह हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरकें उनके साथ मुक्वंत्री हैमन मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनम मिलाकर देखें तो च्छाक्चीत यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरीसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस्टिती ज पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जान ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं बलकि बिहार क जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीट सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी संवबत दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग का पार्टी का मिले अभी बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मलीक आर्जुन खर गया उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानका जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं बलकि बिहार की जमात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फेले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगत है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीज सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंग्रेस के मलीकार उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरिन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ति निर्दलिये है अभी चाकाई से जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर जेडी भी अपने दावा ठोकरेंगे दो स पुल मिलाकर के इस तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का दूर मिल रहा था मितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनट जी का रूख अलग है पंजाब के जानकारी के लिए gotta दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई, इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशितपूर लोकस्वा सीट पर भी दावा ठोग दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तैह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट भी बरतमान में हैं अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी फूई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासनी निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर पर देखें तो छाक्टीत यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ती तर पर जो स् varieties बंड ही है और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का सूर मिला था नितीजय सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बह दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिं पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में चौदा लोगसबा सीट अभी बतमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास ह दूसरा जो राजमाल का सीट वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो तके नमर पर चार लोगसों हमें सके दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाद और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो रा इसनला बिधायक जो सुमिस खमाति मिले निदरीय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हूँ कुल मिलाकर देखे तो चाजластितइउ दावा कर रहे हैं मंगालमें दावा कराएं उरीसा में भी दावा कर रहा है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो स्टितियां बन रही है आर्जेडी अपने दावा ठोक रहे हैं तो कुल मिलाकर कि स्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार वियानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंड बिल्कुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबाचुनाओ जेमें ने ज्हार्खन में 6 सीटों पर दावा ठोका है ज्हार्खन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबाच सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ाद के हैं कंगरेस के मलिकारजुन खरके उनके साथ मुक्पंतरी चंपरिस्वरिन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां सी बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो स्टितियां बन रही है, RGD भी अपने दावा ठोकर रही है, दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोकर रही है, तो कुल मिलाकर के इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार सीमान का रूख अलग है, वो अभी अलग रूख अपना लिए है, तो इस्टितिया ठीक नहीं है, अब देखना यह है कि लगातार जोगातार बनाए रही है, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडिवी आपको बता दे, जहां लोग सबा चुनाओ, जेमेम ने जारखन में 6 सीट के साथी अड़ीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है, जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पश्रिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बतमाने है अग्पल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेश के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनू गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मलिक आरजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर रहे है उरिसा में भी दावा कर रहे है अब देखें तोस दावा फोक रही है तो कुल मिलाकर के इस तिती जो है अभी यहा ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यान भाजी हो रही है तीनों पार्टियू के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तिद्या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो के अंगातार बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जहारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जहारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जैमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से ते हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाद के कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटो को लेकर निश्ची तोर पर जो इस्तिटियां बन रही है आरजेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं दो सीटों को लेकरके उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटवंधन का तूर मिल रहा था नितीष कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी ख़बर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी ख़बर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के शेतपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोग सबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाईगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट भी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिप उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख वह भी अलग रूख अपका लिए है तो इस सिद्धिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरजना आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेद सारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाव जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समव पाईगा? अब ही बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा के कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चमपाई सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमे इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आरजेडी भी अपने दावा ठोकर रहे हैं दो सीटों को लेकर पंजाब के मुखवंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के ल इशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको आपको बतादे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसभ चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोगसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाप दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्टमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ाद के कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निर्टी तोर पर जो सीटों करें अपने दावा ठोको रही हैं तो पुल मिलाकर कि इस चीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रहיא है टीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का या ठीक नहीं है अब दिखा यह है कि लगातार जो भी अधाय तो पर नज़र बिनाए रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जहारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग सोरे सीट अबी बर्तमान में हैं अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सोरे में सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छाखसीत इहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे है अब देखें तो सीटों को ले कर दिधाया बन भही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार ज दावा ठोका है जैमें में जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जैमें ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमें में ने सिर्फ जारखन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जैमें में ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जैमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जैमें की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आल निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार ल मरानी का पार्टी का मिले वीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक चीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल म पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडिबी आपको बता दे जहां लोक सबा चुनाओ जे एमिम ने ज़ारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जे मिमने ज़ारकन में 6 सीट के साती औरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी जर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्तमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजेए हांसदा वहां के तांसर है अगर बात करें तो सकेळघ नमर पर चार लोग सो हमें सकेळघ दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हाजारिबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट शाष इट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमास सी निर्दलिये है अभी चागाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो बंगाल में गधाय करे हैं। पंजाब के मुख्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इसवक्त की बड़ी खबर सियासत से जुरी वी आपको बता दे जहान लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जार्खन में छह सीट के साथ ही औरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक dynasty पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बी खुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर द तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का दूर मिल रहा था मितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगवत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुरी वी आप मता देज glass बाचनाओ जेमें ने जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगत है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खड में च्वदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि है कंग्रेस के मलीका जुन खरके उनके साथ मुखमंत्री हैमन मुखमंत्री चंपरी स्वरिन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुख्ति मोचा के वहां से बिधायक थे होुख Moscow मिलाकर देखें तो चछाज सीट इहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर हैं चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जोगे अंगातार बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जम्शित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जारकन ही नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जैमेम पशिम बंगाल की जाड ग्राम ओर इशा की मयूर भन्ज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आख बतादे लोकसभा चुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमान में है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर कि इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का दूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग गुरूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बियानबाजी के रहे है बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जम्म की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जम्म की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े है निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जम्म की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग सेट भी बर्तमान में है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बाफ से और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं पूरीता में भी दावा करना हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो इस्तितियां बन रही है, आर्जेडी भी अपने दावा ठोकर रही है, तो कुल मिला करके इस्तिती जो है अभी इहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है, तीनो अलग गुरूख अपका लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जैमेमें जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरी शा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जैमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। अगर जमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। जमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा। देखिए यहां जो जारखन में 14 लोकसभा सीट अभी बर्तमान में हैं। अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोकसभा हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा। इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है। अभी चाकाई से बिधायक है, जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। का सूर मिल रहा था, नितीज कुमार अलग हो गए है, उधर मम्ता बनर जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वह भी अलग रूख अपना लिए हैं। तो इस सितिया ठीक नहीं है, अब देखना यह है कि लगातार जोगे अलग है रूख अलग है। जेमें में जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है। जेमें में दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई। इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशितपूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। आपको बता दे जेमें में ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है। इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी। उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी। लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है। अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के बास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धाक हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है, आर्जेडी भी अपने दावा ठोकर रहे हैं, दो सीटों को पार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम न इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसस पहले CM 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर सीट अभी बर्तमान में हैं अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद हैं अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग तो हमें सकेंड दूसरी नमर पे था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दोस सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजग है कंगरेस के मलीक आरजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा क पहला बिधायक जो सुमीश कुमार्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्टीत यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार्त अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस इदिया ठीक नह जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की ह बजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा कर रहे है। अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जिवराष्टी अज़वात्ति हैं कंगरेस के अमली कारजूर उनके साथ मुक्पंत्री चमपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दा पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जे एमेम ने जार्खन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेमें जार्खन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेम आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार्खन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी सबाचुनाओं में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई पाईगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जम्म की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जम्म की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े है निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जम्म की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग सबस्ती तवी बतमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर थाईए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ति मोचा के वहाँ से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो च्छाटित यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर हैं ऊरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निष्टी तवर पर जो सिटीत यहां बं रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन क सूर मिल रहा था नितीज को बार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खबर पर नजब बनाए रखे बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में जारकन में 6 सीट के समशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें में ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमें में ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्यों जर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमें की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाव में जेमें की तरब से 6 सीटो पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले CM25 सोरे ने प्रवाद कोई नहीं पाई थी लेकिन आब शेटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन शेटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस त वीजेटी के पास है और दो, एक कंगरेश के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है भीजे हांसदाव वहां के सांसद है अगर बात करें तो तकेंड नमर पर चार लोग हमें तुसरी नमर पे था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो च सब्सक्राइब ज्यार्खन भुक्तिम्टीमचा के वहां से विध्यायक थे हो. पुल मिला कर देखें तो छाख स्थित यहां दावा कर हैं, मंगाल में दावा कर हैं, उरीसा में भी दावा कर रहें, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो सीटों बन रही एं आड़ जेडी भी अपने दावाथों करें पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के ल दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसमा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसमा चुनाओ को जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसमा चुनाओं में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर डावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें निरंजन 6 सीटों पर डावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फोर्मुला किस तरी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गुपाल और जवराष्टी अज्धा के कंगरेस के मली कार्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरिन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमात्ती निर्दलिय है अभी चा यहां बन रही है आरजडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को ले करके उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से बिल्कुर नेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जे जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी म उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिलदा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमम ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमम ने जहारकन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में चवदा लोग स्वा सीट अबी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खरकें उनके साथ मुक्वंत्री हैमन मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है अपने दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहां ठी नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी पतादे जाहर लोकसभा चुनाओ जेमम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारखन में 6 सीट के साथ ही उरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमम ने दुमकार राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसक साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की ज भाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोकसभा चुनाव में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठो का गया है इससे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारह बीजेटी के मांस है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग तो हमें सकेंड दूसरी नमर पे था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद ह होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कौमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्चित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो इस्तितियां बं रही है आरजेदी भी अपने दावा ठोक रहे हैं दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार् तो इस्तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्टमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ाद के कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिये है जाकर मुक्ति मोचा के वहां से भिधायक थे हो तो कुल मिला कर कि इस्टि जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो गयातार बनाये रखिए बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ अलग जियमे ने जहारकन में चेह सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में चेह सीट के साथ ही ओड़ीषा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटो पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग स्वा में में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का इधार कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनम में इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग तित नहें जो सीटों कुल मिलाकर करके इस किती जो है अभी इहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तिद्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जोगे अंगातार बनाए रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जुडी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें ने सिरुफ जहारकन नहीं बलकी बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड़ ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवे है निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बातमान में है कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के माथ से और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह एकोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कार्जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर्जेदी भी अपने दावाठों करेंगे, दो सीटों को लेकर के, उधर पॉंग्रेस भी दावाठों करेंगे, तो कुल मिला करके इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पार्टियों के और से, और जिस तरह से इंडिय कटबंधन का सूर मिल रहा था, नितीष कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है, पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं, तो इस तितिया ठीक नहीं है, अब देखना यह है कि लगातार जो सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है, जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई, इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसमा सीट पर भी दावा ठ ठोक दिया है, आप बता दे, जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है, यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है, आप बता दे, लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है, इससे पहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है, राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में, निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है, जेमेम की तरफ से, क्या लगता है, सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा? जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले, अभी बीजिपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है, उस पर रिक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़धा कि हैं कंगरेस के, मलीकार जुन खर जाके वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरीसा में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही हैं, आर्जधी भी अपने दावा ठो तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेरजन आप इ शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी जेमेम का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानक में 14 लोकसवा सीट अभी बर्टमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोकसवा में सकेंड दूसरी नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन प बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो 6 सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरीता में भी नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जम्शित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जारखंड जो जारखंड में 14 लोकसभा सीट अभी बतमाने हैं। अग्वल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोकस हमें सकेट दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मलीकार जुन खर गए। उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाच्चीत हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। कुल मिलाकर देखें तो चाक्चीत यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं। अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अ सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जोगे अनकारी रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबाचिनाओ जे में ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जे में जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जे में ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जे में ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जे में ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कह यानि लोकस्वा चुनाओ को लेकर जे म म की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप वतादे लोकस्वा चुनाओ में जे म की तरब से छै सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इस से पेले C.M.25 सोरे ने कॉंगरिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्म पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से पाएगा देखिए यहां जो जारखण में च्वदा लोग सब्सक्राइब अगर आप देखे तो वारा जेमें बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गो मंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा क कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तर पर जो स्थितियां बं रही है आठजेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं तो कुल मिलाकर करके इसीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और इस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था, मितीश कुमार अलग हो गए है, उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है, पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वह भी अलग रूख अपना लिए हैं, तो इस तितिया ठीक नहीं है, अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहालोक सबा चुनाओ, जेमेम ने जारखन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है उत पर रिक्के जा रहा है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है, अभी चाकाई सी बिधायक है, जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां सी बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे है, मंगाल में दावा कर रहे है, उरीसा में भी दावा कर रहे है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तोर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोकसवा सीट अभी बर्टमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कौमासनी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखे फशा सीट यहाँ दावा कर रहे हैं ममाल में दावा कर रहे हैं आप देखें तो सीटो को लेकर निश्ची तोर पर जो इस्थितियां बन रहи है RGD भी अपने दावा ठो करेंगे जो पुल मिलाकर कि सीर अभी इहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिलदा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए अर इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जूरी वी आप को बता देजार लोग सबाचुनाओ तो इसके साथ ही जारखं की हजारी बाग और जमशित पूर लोग सबाच पर भी दावा थोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट भी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ा कि हैं कंगरेस के मली कार्जुन खरके उनके साथ मुक्पंतरी चंपरिस्वरेन के साथ बाच्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ति निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक्चीत यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तौर पर जो इसिटी तौर बन रही है एडी बिल्टी बी को लेकर कि उधर कॉंगरेस भी दावादमा फोक रही है तो कुल मिलाकर कर के इस्टिदी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार भियानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपका लिए है तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जोगे अनकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियास्त से जुड़ी वी आपको बता दे जहाँ लोकसबा चुनाओ जेमेम ने जार्कन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जार्कन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बरतमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और 2 एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मराणी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मलिक आर्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ति निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छास्टीत यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें, तो सीटों को को लेकर निश्टी तरए पर जो सीटियां बं रही है, ऑर ज्चीटी भी अपने डावा शो टोकरेंगे, दो सीटों को लेकर के, उधर कंग्रेस से भी तावा शोक रही है, तो कुल मिलाकर करके इस सीटी जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है, जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जम्म की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जम्म की तरब से छह सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दवा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि हैं कंगरेस के मलिकार जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी सोरेन के साथ बात्सीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मि पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तिद्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानका पर अपने दावधारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमषित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वाग सीट भी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिये है यहां निर्दलिये बिधायक है जो सीटिया बंगाल कर रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहां में ने सिर्फ जहारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहां में पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाओ में जेमें की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मलिक आरजुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक चीट यहाँ दावा कर रहें तो कुल मिलाकर के इसटिती जो है अभी यहाँ ठिक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पाटी ओिए और जिस परसे इंडिया कटबंधन का तूर मिलदा था, मितीस कुमार अलग हो गए है, उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है, पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं, तो इस सितिया ठीक नहीं है, अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर में जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है, जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई, इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है, आपको बता दे, जेमेम ने सिर्फ जारखन दी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने क की बात कही है, यानि लोगसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है, आप बता दे, लोगसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है, इसे फहले सीम चमपाई सोरें ने कॉंग्रिस की आलाकम से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावदारी ठोकी गई है राजी समवागत दाता नेरंजन सिंह अधिक जानकारी के साथ जुड़े हैं नेरंजन छे सीटों पर दावदारी पेश की गई है जेमेम की से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग स्वाद सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का स सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ग कंगरिस के मलीकार जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरिस्वरें के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासनी निरदलिये है अभी चाकाई जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्टीत यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो स्टीतियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर कि इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के आम जानकारी के लिए और इस वक्ति बड़िखबर सियासत से जुड़ीवी आप वता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने झारकन में छह सीटों पर दावा ठोका है जेमेम में जहारकन में से सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर द दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कह जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात न जेरेंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लो करांडी का पार्टी का मिले अभी बीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चं बंगार चाके वहां से बिदायक है हो उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलको निरेंजन आप इस पूरी खावर पर नज़र बिनाये रखे जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं बलकि बिहार की बाट तक तई है यानी लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले cm 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाखमान से मुलकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या से और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है विजे हांजदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडरमा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दूस तीट च्छा सीट प कंगरेस के मलिक आर्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेंग के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमात्ती निर्दलिय है अभ देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तरपर जो सीटी बंग रही है और जिपनार जुँ रही है तो कुलनारकर करके इस चिटी जो ँभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानभाजी हो रही है तीनों पार्टियों के उरसीं और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का स बिल्कुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जहारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट भी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीडिपी में अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंतरी चंपरी सोरेन के साथ बातकीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तोर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपका लिए हैं तो इस सिटिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में ह हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि है कंगरेस के मलिकार जुन खरकें उनके साथ मुक्पंत्री हैमन्स मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छास्टित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आरजेडी भी अपने दावा ठोकर रहे हैं दो सीटों को लेकर पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी क में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार राजमहल इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सी और क्यों जर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चमपाई सोरे इनने कॉंग्रिस के आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट भी बतमाने हैं अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनमाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिपी मे हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री हैमन मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो चीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक चीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चीट जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का र अनकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोकसबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि ल जेमेम की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समव पाईगा देखिए यहां जो जार्खण में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धा कि है कंगरेस के मलिकार जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी जो देखे तो चीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस चीटों को लेकर के उधर कुल मिला करके इस चीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टी ओं के और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था मिती भगमत सीमान का रूख अलग है वह अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाए रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेद सारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाव जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी सम देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में हैं अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चा में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धार के मलीकार जुन खरगे उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरें के साथ बाचित हुई थी उनमें इन जो चीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आरज़ेडी भी अपने दावा ठोकर रहे हैं दो सीटों को लेकर पंजाब के मुख्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जार्कन में 6 सीट के साथी औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमें ने दुमकार राजमहल गिरडी और कोडर्मा पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से निरेंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जैमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से ते हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धाक है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर सॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी ज पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दु जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को ले सियम चमपाई सोरें ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में चौदा लोग स्वाद सीट अभी बर्टमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है विजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें दूसरी नमर पे था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा के कंगरेस के मलीकार जुन खर गे उनके सा जारखन मुक्ति मोचा के वहां से भी धायक है हो पुल मिलाकर देखें तो च्छास्टी यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है द पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए कर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओं में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मुल पर दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग तो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास अगर उनके साथ मुखमंत्री चंपरिस्वरिन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार अजेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर सॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंध का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकूर ने पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खाबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के स समशेतपूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्य लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरें ने कॉंग्रिस की आलाकमांड से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावधारी ठोकी गई है राजी समवक्त दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावधारी पेश की गई है ज अभी बद्धार के पास है और दो एक कॉंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें दूसरी नमर पर था ये कोडरमा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दोस अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंतरी चंपरी स्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जान जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशितपूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट प पर भी लडने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान्ट से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावधाई ठोकी गई है राजी समवप्ध दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जूड़ेवें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्टमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर कि इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का दूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग गुरूख अपना लिए है तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोक सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीट के साथी ओरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीडिपी म अभी थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखे स्टित यहां दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर रहे है उरिता मैं भी दावा कर रहे है अब देखिं तो aux सीटों को लेकर निष्टी तौर पर जो इस्तितियां बन रही है और जींदी भी अपने दावा ठोकर लेखर के उधर टंग्रेस भी दावाठों कर रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुख वक्ति बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेममें जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाव में जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से ते हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्टमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले, अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ाद के कंगरेस के मलिक आजिन खर गे, उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है, बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कमास्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है, जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा स्टीत यहां दावा कर रहे है, बंगाल में दावा कर रहे है उरीता में भी दावा करकी है तो कुल मिलाकर के इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत तीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूर जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अग्वल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्पंतरी चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करें दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिल पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार के लिए जुड़ी भी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा स बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी द कॉंगरिस की आलाखमान से मुलाकात की थी उस दर्म्यान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमिम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग सबस्टी अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास ह दूसरा जो राजमाल का सीट है विजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पे था यह कोडरमा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो पाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है। पाबुलाल मराणी का मिले बीजीपी में हुआ है। पाबुलाल मराणी का पाबुलाल मराणी का मिले बीजीपी में हुआ है। पर दावा ठोका है। जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई। इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है। इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है। कुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है। अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए। उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें, तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में डावा कर रहे हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग गुरूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है या है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इसवक्त की बड़ी खबर स्यासत से जुरीवी आपक comprende जहालोक सुवा चुनाओ जे एमैम ने झारकन में चैस सीटों पर दावा ठोका है जेमैम ने जारकन में चैसीट के साथी ओडिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट भी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीडिपी में अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजग कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंतरी चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको भी दावा करना है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस्तिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडिवी आप को बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारखन में 6 सीट के साथ ईडिषा में 2 और बंगाल बिहार में 1 1 सीट पर दावा ठोका है जेमम ने दुमकार, राजमहल, गि जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पश्रिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आफ़ बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाखमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाद सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें चाक पुल मिलाकर के इससी जो है अब ही यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पाटियों के उरसे और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर hen पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जा मता दे जहां लोग सबा झुनाओ जे मम ने जहारकंडमें 6 सीटो पर दावा ठोकाई जहर खन की हजारी वाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जैमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क् बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाक नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जैमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट भी बतमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिपी मे हुआ है, उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के, मलीकार जुन खरकें, उनके साथ मुक्वंतरी हैमन, मुक्वंतरी चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी, उ कुल मिलाकर देखें तो छाग सीट इहां दावा कर रहे हैं, मंगाल में दावा कर रहे हैं, उरीसा में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही हैं, तो कुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी ल अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाईगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दवा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीप हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला सी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का दूर मिल रहा था नितीश कुबार अलग हो गए उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पं और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जूडिवी आप कुल्स बता दे जहां लोगसरा चुनाओ जेआम्स जार्कन में च्छार्कन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेआमेम है जार्कन में 6 सीट के साथ ही उडिशाप में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटो पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में हैं अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर हैं अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग स्वा में अभी बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिल करें तो कुल मिलाकर करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजा क्या तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोगसबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोक दिया है आप बता दे जहारकन में बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जहार की तरफ से अपन ठोका गया है इसे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ कि तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तैहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो र शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंग्रे शार सीट पर दावा कर रहा है तो पुल मिलाकर के इस्टी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तिद्या ठीक नहीं है अब दिखना है यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप को बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जम्म ने पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोग सबा चुनाव को लेकर जम्म की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आख बतादे लोकसबाचुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नंबर पर चार लोग सो हमें दुसरी नंबर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाक है कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर रहे है उरिता में भी दावा कर रहे है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है अपने दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही और पर इशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोग सबा चुनाव को ले सीम चमपाई सोरेन ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सी सीट अबी बर्तमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग तो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोड जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंग्रेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिखार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कौमासी निदलीय है अभी चाकाई सी बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो मनगाल कर देखें तु छाक्षुर्ची पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है अपनी लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाद सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेश के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेश के मलीक आरजुन खर गया उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेंगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कु पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानका पर दावा ठोका है जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बत मानने है अग्ल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो अब देखना है कि लगातार बिल्कुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने सिर्फ जारकन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखे यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसाँ वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर थाईए कोडरमा, घनबाद, हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा करा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मु जार्खन मुक्ति मोर्चा के वहां से बिड़ायक थे हो पुल मिलाकर देखे तो च्छाक चित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखे तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर कि इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर मम अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी व का राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड लडने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाव को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाव में जैमेम की तरफ से छे सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवागत दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में ह हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीका अर्जुन खरकें उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरें के साथ बात्शित पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरीता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के सीटी ज पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाए रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जोड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोग सबाचुनाओं में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से हो पाईगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल ह है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहें उ कि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का दूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहालोग सबा चुनाओं जे एमेम ने जारकण में छे सीटों पर दावा ठोका है जे मैं जारकण में छे सीट के साथ ही ओरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जे में दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे, जमेम ने सिर्फ जारखन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे, लोकसभा चुनाओ में जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मली कारजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छाक चिति यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं पूरीजिए मैं भी दावा करना है अब देखें तो चीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो इस तीटियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटवन्धन का तूर मिल रहा था निटीज कुमार अलग हो गये उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहु और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम पाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी क पर उसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां सी बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीष कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसमा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसमा चुनाव को ले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार जार्णी का पार्टी का मिले वीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का इधार कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंप पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरीसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार अब देखना लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट प पर भी लडने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लडने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की अलाकमान्ट से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदाई ठोकी गई है राजी संवबत दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें निरंजन 6 सीटों पर दावेदाई पेश की कुल मिलाकर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग तो हमें सकेंड दूसरी नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खर गे उनके साथ मुक जारखन मुक्ति मोचा के वहां सी बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखे तो च्छा सिति यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखे तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आरज़ेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो मिल रहा था नितीव सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खाबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्यों जर सीट पर भी लड़ने की बात कहीं है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बतादे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले C.M.25 सोरे न कॉंग्रिस की आलाकमांट से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़धा कि हैं कंगरेस के मलिक आजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अभ देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो स्टितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया गटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर ने जनाप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिश शेतपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोग सबा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तैह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धाक है कंगरेस के मलीक आरजुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है दावा करना है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीष कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेजन आप इस पूरी खा साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया ह आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लग से और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो तकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरी नमर पर था ये कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट शार सीट पर दावा क कंग्रेस के मली का जुन खर गए उनके साथ मुकमंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासनी निर्दलिये है अभी च चितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस चिति जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तर पूरी खाबर पर नजब बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबाचिनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेमें जारकन में 6 सीट के अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजाडी बाग और जमशितपूर लोग सबाची पर भी दावा ठोक दिया है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कॉंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ात के कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छास सीट यहां दावा कर रही है तो कुल मिलाकर कि इस चीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग गुरूख अपना लिए है तो इस तिद्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जोगे अंगातार बनाये रखे बहुत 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 शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशितपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहेमेम ने सिर्फ जहारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहेमेम ने पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जहेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाओ में जहेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्टमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर रहे है उरिता में भी दावा कर रहे है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रहे है दो सीटों को लेकर के उधर तो कुल मिलाकर कि इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिलदा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडिवी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ाद के हैं कंगरेस के मलिक आर्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कमात्ती निर्दलिय है अविच्याकाओ सी बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां सी बिधायक थे हूँ पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो भी अन्याची पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमें ने दुमका, राजमहल गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेद जताई है इसी के साथ जेमें ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमें की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समव दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तैह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लो पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खर गये उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपर इस्वरे अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्टितियां बन रही है आर जेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं दो सीटों को लेकर के उधर पॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर करके इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगा पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर स यानि लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोग सबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फेले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता ह सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहा जार्खन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़धा के कंग्रेस के मलीकार जुन खरके उनके स मोर्चा के वहाँ से भी धाएक थे हो कुल मिला कर देखें तो छा स्थीत यहां दावा कर रहे हैं वंगाल में दावा कर रहे हैं अभी दावा कर रहे हैं सब्सक्राइब नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टी ओं को और से इंडिया कटबंधन क तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रख में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाव को ले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार जारखन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिला कर देखें तो चार सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरीसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर तोंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस चिती ज पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार अब देखनाए के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोक पिया है आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ में 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका है इसे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे निर जार्खन में 14 लोकसवा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मांसे और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोकसवा हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन प पार रहा है आपको याद होगा कि पहला भीधायक जो सुमिष कौमास्ती निरदलीय है अभी चाकाई सी विधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से विधायक थे वो कुल मिलाकर देखें तो 6 सीट यहां दावा कर रहे हैं, मंगल में दावा कर हैं, उरिसा में भी दाव बाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनट जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरंजना आप इस पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपका बता देजाहा लोग सबा चुनाओ जेम्म ने जार्कन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जार्कन में 6 सीट के साथ ही उडिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेम्म ने दुमका राजम पहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा। देखिए यहां जो जारखंड में 14 लोकसभा सीट अभी बतमाने हैं। अगर आप देखें तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोबाल और जो राष्टी का ज़्धाक हैं कंगरेस के मलीकार जुन खर गये। उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। बुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं। अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वह अ अब देखना है कि लगातार जो बनाए रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी ख़बर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में 6 सीट के साथी औरिश में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जहमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथी जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहमेम ने सिर्फ जहारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहमेम ने पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आख बता दे लोगसबा चुनाओ में जमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूल कि असके पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजय हान्सदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दोस सीट च्षह सीट पर दावा करा जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धाक है कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं और इस तीती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओरते और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का दूर मिलदा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी ख सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लो जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाईगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें त चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर तॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की ह बजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। देखे यहां जो जार्खण में 14 लोकसभा सीट अभी बर्तमान में है। अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमशित्पूर का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उत पर विक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोबाल और जो राष्टी अज़ाग कंगरेस के मली कार्जुन खर गए। उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासनी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं, मंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही हैं, आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं, दो सीटों को लेकर के तो पुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओरते और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिलदा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोकसवा सीट भी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकसवा हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीडिप इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासनी निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो कुल मिलाकर करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिलदा था नितीश कुमार अलग हो गए उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बतादे जहां लोगसभा चुनाओं जेएमम ने जहारकन में चैसेटों पर दावा ठोका है जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपवतादे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीज चीट कोई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाक तो कुल मिलाकर के इस चीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब क और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवागत दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट भी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी चीट हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ती निरदलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाक तो कुल मिलाकर कि इस चीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेद जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बताते लोगसबा चुनाव में जेम पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाईगा? पाटी का मिले भी बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर दिखे जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्वंतरी हैमन्स मुक्वंतरी चंपरी सोरेन के पुल मिलाकर देखे तो च्छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरीता में भी दावा कर रहे हैं अब देखे तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंगरेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का गुरूख अपका लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो बिल्कुर ने जना आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन ही नहीं बल लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बत दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाप दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लग और दो एक कंग्रेस के पास है, दूसरा जो राजमाल का सीट है, वीजे हांसदा वहां के सांसर हैं, अगर बात करें तो तकेट नमर पर चार लोग तो हमें दूसरी नमर पर था ये, कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा, इन चार सीटों और दो सीट, शार सीट पर जार्खन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मराणी का पार्टी का मिले, अभी बीजीपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है, उस पर रिक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधर के हैं कंग्रेस के, मलिकार जुन खर बाबूलाल में दावा कर रहे हैं, उरिसा में भी दावा कर रहे हैं, अभी कुल मिला कर कि इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पार्टी को रही है। पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकार पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जमेम ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाओ में जमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाप दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग सेट अभी बर्तमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर अपने दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर कि स्टिती जो है अभी यहा ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओर से और जिस तरसी इंडिया गटबंधन का तू जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहालोग सबाचुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भ जलकी बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी उंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पे बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग तो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो स चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा के कंग्रेस के मली कार्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासनी निर्दलिये ह अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छास्टीत यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर जेडी भी अपने दावा ठोकर रहे हैं दो सीटों को लेकर के उधर पॉंग्रेस भी दावा ठोकर रही है तो कुल मिलाकर के इस तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तू मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कोर निरेंजन आ साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी संवब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खड में च्वदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा जिमें बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल क टीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पे था यह कोडरमा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल चंपरिस्वरेन के साथ बात्सीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी طबर पर जो इस्टियां बन रही है आड जेडी भी अपने दावा ठोक रहे हैं तो सीटों को लेकर के इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार व्यानवाजी हो रही है तीनों पाटियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अ पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिं ज्धारखन में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बत्मान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के मांस है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग स्वा पार्टी का मिले अभी बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री हैमन मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो चाक चित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है, तो कुल मिलाकर कि इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पार्टियों के ओर से, और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था, मितीश कुबार अलग हो गए है, उ माम जानकारी के लिए, और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ, जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है, जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोक पिया है, आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन में बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है, यानि लो लोग सबाचुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है, इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठ किस तरीके से तरह हो पाईगा? पार्टी का मिले अबी बीडिपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधार के हैं कंगरेस के, मलीकार जुन खरके, उनके साथ मुक्पंतरी चमपाई सोरेन के साथ बा पार्टी के बेड़ा करें अब देखें तो चागती तुर बाटी के बेड़ा करें तो पुल मिला करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पार्टी ओं के और से, और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल र नितीज कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनर जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं, तो इस तितिया ठीक नहीं है, अब देखना यहां है कि लगातार जो बिलकुर नेरेंजन आप इ शुकरिया तमाम जानकारी के लिए. आपको बता दे, जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं, बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसी के साथ जेमेम ने पश्रिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है, यान इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाखमान से मुलाकात की थी, उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी, लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है, राजी समवाब दाता, निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है, जेमें की तरफ से, क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा? धनबाद, हजारीबाद और चत्रा, इन चार सीटों और दो सीट, छार सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले, अभी बीजीपी में हुआ है, उनके सीट का जो दावा है उन पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोबाल और जो राष्टी का जग है कंगरेस के, मली कारजुन खर गए, उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाच्चित हुई थी, उनमें इनका जो सीट का दावा है, जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है, बिहार है, आपको या सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्टितियां बन रही है, आड़ जेडी भी अपने दावा ठोंक रहे है, दो सीटों को लेकर के, उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोंक रही है, तो कुल मिलाकर के इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर मम्ता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तिद्या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी ख़बर सियासत से जुडिवी आप paragस्वा चुनाओ जे मेम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जे मेम ने जारखन में 6 सीट के साथ इदो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरब से 6 सीटो पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले CM25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग सोरे सीट अबी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है बीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दू में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धा कि है कंग्रेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्चीत हुई उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पड़ूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के तो कुल मिलाकर कि इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओरते और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के म अमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दाव ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से हो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में च्वदा लोग सब्सक्राइब अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो र जारिबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी का ज़्धा कि हैं कंगरेस के मलीक आर्जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुम पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिला करके इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह पूरी खाबर पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमें में दुमकार राजमहल गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बतादे जेमें ने सिर्फ जारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमें ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोग सबा चुना का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के स पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के प अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीडिपी में हुआ ह उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धक है कंगरेस के मलीकार जुन खर गये उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनक जो चीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोकर रहे हैं दो सीटों को लेकर नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक पिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्टमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक क खनबाद हजारीबाद और चत्रा इन चार सीटों और दोज सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पाटी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेन सीराज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासनी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल मे चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी पता दे जहाल लोकसबा चुनाओ जे-म-म ने झारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जे-म-म में झारकन में 6 सीट के साथी ओडिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जे-म-म ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी द लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट भी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मराणी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ा कि हैं कंगरेस के मली कार्जुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमात्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो स्थितियां बन रही है, आरज़ेडी भी अपने दावा ठोकर रही है, दो स्थितों को लेकर के, उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोकर रही है, तो कुल मिलाकर के इस्थिती जो है, अभी यहां ठीक नहीं है, चुकि पूरी खाबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओं जहारकन में छह सीटों पर दावा ठोका है जहारकन में छह सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जहारकन ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जारखंड ही नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाव में जैमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जैमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बतमाने है अग्पल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेश के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह खोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो भी अन्वाटार निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ीवी आप बता दे जहां लोगसमा चुनाओ जेएमें में जारकन में सीट के शाथी और इशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमें में ने दुमकार राजमहल गिरडी और क जारखंड की हजारी बाग और जम्शित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट्पूर लोकसभा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट्पूर लोकसभा सीट्पूर लोकसभा ठोक दिया है। जम्शित्पूर लोकसभा सीट्पा ठोक दिया है। आपको बता दे जैमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जैमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जैमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जैमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी तो दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लग है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश को वास्ति निर्दलिय है आर्जेटी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडी वी आपको बता दे जहाँ लोकसबा चुनाओ जेएमेम ने जहारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जहारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बल्कि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खण में चवदा लोकसवा सीट अबी बर्तमान में है अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीडिपी मे थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है अपने दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहा लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की ह बजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। देखिए यहां जो जारखण में च्वदा लोकसभा सीट पर भी बतमाने हैं। अगर अगर आप देखें तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांजा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोकस हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग कंगरेस के मलीकार जुन खर गया, उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी, उनमें इनका जो सीट का दावा है, जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है, बिहार है, आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलीय है, अभी चाकाई सी बिधायक है, जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरिता में भी दा है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पाटियों के ओर से, और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था, नितीज कुमार अलग हो गए है, उधर ममता बनर जी का रूख अलग है, पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है, वह इस वक्ती बड़ी खबर, सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे हो, जे एमेम ने ज़ारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है, जे smiling में जारखन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगल, बिहार में 11 सीट पर दावा ठोका है, जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी औ और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा। देखिए यहां जो जारखंड में 14 लोकसभा सीट अभी बर्तमान में है। कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसद है। अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोकस हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मलीकार जुन खर गये। उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचीत हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कमासी निरदलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जाकन मुक्ति मोचा के वहां सी बिधायक थे हो। पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तिया ठीक नहीं है अब दिखना यह है कि लगातार जो बिकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन ही नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंज़र सीट पर भी लडने की बात कहीं है यानी लोगसभा चुनाव को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसबाचुनाओं में जेमेम की तरब से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाप दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाप सीट अभी बर्टमान में है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के मली कारजुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों को और से और जिस तरह से इंडिया भी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के सा शेतपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बतादे लोग सबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी सब्वाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार ल जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखे तो 6 सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरीसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखे तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेंगे दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर क कि इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिलदा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सी मान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस चितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने द जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पश्रिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी तो जर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवागत दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाद सीट अभी बतमान में है अग्ल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कॉंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है विजे हांसा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरी नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट छाष सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धाक कंगरेस के मलीकार जुन खर गे उनके का इसी बिधायक है जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक है हो पुल मिलाकर देखे तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखे तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने बंधन का तूर मिल रहा था नितीस को बार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खाबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमें ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमें में ज जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमें में ने सिर्फ जारकन ने नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमें में ने पशिम बंगाल की जार ग जुनाव में जेमें की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से ते हो पाईगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग स्वामें सके अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ ब दा खरके के पुल्मिलाकर देखें तो चाहसीटियां दावा कर रहे हैं दमांगाले दावा हैं और उरीचशाँ में दावा कर रहे है Natht самые कर दो देखें तो तीटों खें लेकर निश्ब्ंठी तर दूं करें PR ir Snapchat लेएं-दो सिटों करेने उनके प्र Mexican मिलबा खरकर दो !! तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनरजी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल ने जनाब इस पूरी खाबर पर साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पश्रिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाप दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगत है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वाप सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के मांस है और दो एक कॉंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसा अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीड चित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निरदलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर पर देखें तो चाक टित नहींकर है अब समें यह तो पुल मिलाकर के कि तौल मिलाकर कर चिती जसे हैं अभी यह चीक नहीं है चुकी लगातार ऑनबाजी हो रही है पी पुल तर спze अब देखना है कि लगातार बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबाचुनाओ जहारकन में जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जहमें ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जहमें ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहमें ने पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमें की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमें की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े है निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहाँ जो जारखड में 14 लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मलिकार्जुन खरके उनके साथ मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं पूरीसा में भी दावा करना हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोकर एक दो सीटों को लेकर के उधर सॉंग्रेस भी दावा ठोकर रही है तो कुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओरते और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अल चुकी जार्खन में चैसीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमें ने दुमकार राजमहल गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जार्खन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा स सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमें ने सिर्फ जार्खनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमें ने पशिम बंगाल की जार्ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी करने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता निरंजन सिंग अधिक जान में 14 लोकसवा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोकसवा में सकेंड दूसरे नमर पे था ये को है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंग्रेस के मलीक आरजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री हैमन मुक्वंत्री चंपरी स्वरें के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो दावा कर रहा हैं अब देखें तो तीतों को लेकर निष्टी तर पर जो सीटों को ले करेंगर के उधर तो पूंग्रेस में पहले हैं तो कुल मिलाकरकरgoing के साथों जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का र अंकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेएमेम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेएमेम ने जारखन में 6 सीट के साथ ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा थोग दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी जर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है स सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तैह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज जार्खन विकास मोर्जा जो बाबूलाल मरांडी का पाटी का मिले वीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा कि है कंगरेस के मलीकार जुन खरके उनके साथ मु जार्खन मुक्ति मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो। अलग हो गए है उधर मम्ता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर नेरेंजन आप इस पूरी खाबर पर साथी ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के बास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सी अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी मे हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़्धक है कंगरेस के मलिकार जुन खर गे उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों करेगे दो सीटों को लेकर के उधर सॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल म पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इसवक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबह चुनाओ जेम्म ने जारखन में चे सीट के सात ही औरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फेले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में चौदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा घनबाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर दे है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो पर नजब बनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोकसबा चुनाओ जयम्म ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जयम्में जारकन में 6 सीट के साथी औरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में च्वदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो वारा जिवें बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजम जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अजधा के कंग्रेस के मलीक आर्जुन खरके उनके साथ म बात्चीत कोई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमार्सी निदलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिल तो कुल मिलाकर करके इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब क और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। अगर जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। आप बता दे लोकसभा चुनाओं में जमेम की तरफ से छेटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है। जमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा। देखिए यहां जो जार्खन में च्वदा लोकसभा सीट अभी बतमाने हैं। तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दोर सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धा कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खर गए। उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रहे हैं अपने दावा ठोक रहे हैं तो पुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहा लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लगातार बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबाचिनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम में जारकन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जे पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्र पताता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग स पार्टी का मिले अभी बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उन पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राश्टी अज़ग कंगरिस के मलीक आर्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिलदा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाओ को लेकर जम्म की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाओ में जम्म की तरफ से छह सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे फहले सीम चमपाई सोरें ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्टमान में है अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धाक है कंगरेस के मलीकार जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिल रहा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जहारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जहारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहारकन ने सिर्फ जहारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाओ को लेकर जम्म की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसबा चुनाओ में जम्म की तरफ से छह सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट भी बतमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मांस है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उत पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंगरेस के मली कारजुन खरके उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमात्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिसा में भी दावा कर रहे हैं सीटानषर टेश स्थित बन भी आरेई उ हमने kole banker टीटानों, स्थिति जो एम ठी हैं तो कुल मिना करके इस्थित्य जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के और दोς तर्बाम कई हो और से तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखा यह है कि लगातार जो पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जुडी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ को लेकर जेएमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोग सबा चुनाओ में जेएमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीएम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोग सो हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा जार्खन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मरांडी का पार्टी का मिले वीजेपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरीता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रही है दो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर कि इस चिती जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पाटियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखिए बहुत बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोकसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाद दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसद है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर च बीजेटी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बात्शित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमात्ती निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर दे है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब क अर इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडी वी आपको बता दे जहां लोक सबा चुनाओं जेमेम ने जारखन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेमे जारखन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, र जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड़ ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को लेकर जेमेम की तरब से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाव में जेमेम की तरब से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवक्त दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरब से क्या लगता है सीट का फॉर्मुला किस तरीके स सित्ते हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खन में च्वदा लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में हैं अकुल मिला कर अगर आप देखे तो वारा जिवें बीजेटी के पास है और दो एक कॉंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के मलीकार जुन खर गये उनके साथ मुक्वंत्री हैमन्स मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ ब अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इसथितियां बन रही है आरजडी भी अपने दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चिति जो है अभी इहां ठीक नहीं है चुकी लगातार बयानबाजी हो रही है तीनों पाटियों को और से और जिस तरह से पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोकसभा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमकार राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। जमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है। जमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा। देखिए यहां जो जारखन में 14 लोकसभा सीट अभी बर्तमान में हैं। तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोकस हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है। जारखन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है। उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधाक है कंगरेस के मलिक आर्जुन खरकें उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी। उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है। आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमिस कुमार्सी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो। पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं। बंगाल में दावा कर रहे हैं। उरिता में भी दावा कर रहे हैं। चुकि लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनटी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग गुरूख अपना लिए है तो इस तिजिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो के अंगातार बनाये रखिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशितपूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहेमेम ने सिर्फ जहारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहेमेम ने पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जहेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जहेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाप दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाप सीट अभी बतमाने है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और 2 एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है विजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेन नमर पर 4 लोग सो हमें सकेन दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन 4 सीटों और 2 सीट, 6 सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्चा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज्धाक है कंगरेस के मलीकार जुन खर गे उनके साथ जो चीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निदलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहा अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का दूर मिल रहा था मितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाए रखिए बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल गिरडी और कोडरमा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेद जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाव को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आपको बता दे लोगसबा चुनाव में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समव अब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें नेरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बरतमान में हैं अगल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के बास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जवराष्टी अज़ाद कि हैं कंगरेस के मलीकार जुन खर गये उनके साथ मुक्पंत्री हैमन मुक्पंत्री परिताम के सिटो को लेकर निश्ची तौर पर जो इस चीटो को लेकर के उठर्टी प्रोड़ों करें है उनके संग्रेस भी दाबा ऐही है तो पूल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुपी लगातार ब्यान-बाजी हो रही है तीनों पाटियों के ओर से और जिस तरह से इंडिया कटवंधन का तूर मिल रहा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखवंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जोगे अलगातार जोगे अलगातार बनाये रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेमेम ने जहारखन में छह सीत के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम 25 सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है देखिए यहां जो जार्खन में 14 लोगसबा सीट अभी बरतमान में है अग्कुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मास है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेट नमर पर चार लोगसबा हमें सकेट दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट च्छा सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मराणी का पार्टी का मिले अभी फूई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमास्ती निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर द तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर मिल रहा था नितीश कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यहा है कि लगातार जो बिलकुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जेएमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेएमेम ने दुमकार, राज जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में चौदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्टमान में है अगल मिलाकर अगर आप देखे तो वारा बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट, छार सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग है कंगरेस के, मली कार्जुन खर गए, उनके साथ मुक्वंतरी चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी, उनमें इनका जो सीट का दाव जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है, बिहार है, आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज कुमासी निर्दलिये है, अभी चाकाईसी बिधायक है, जारकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो, पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं, मंगाल में दावा कर हैं, उरिता में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो सीटों को लेकर निष्टी तवर पर जो स्टीतियां बन रही हैं, आड़्यक बिधायक रही है, जिस तरह से इंडिया गटमंधान का सूर मिल रहा था, नितीज सुमार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस पूर जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े में निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगत है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जार्खड में च्वदा लोग स्वाथ सीट अभी बर्तमान में है अग्कुल मिला कर अगर आप देखे तो बारा जिमें बीजेटी के मांस है और दो एक कंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सी अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा घनबाद हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले अभी बीजीपी में हु चीट हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर चीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस चीटों को लेकर अपने दावा ठोकर रही है तो कुल मिलाकर के इस चीटी जो है अभी यहाँ ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर म पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तित्या ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिलकुल निरेजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाये रखे बहुत बहुत शुकरिया तमाम जानकारी क में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन बत कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवब दाता नेरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वे हैं नेरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जार्खण में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जार्खन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले अभी बीज चित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज को वासनी निदलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जार्खन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर चाकई यहाँ दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं और देखे तो सेटों को लेकर निष्टी तर पर जो सीटों करा की दो पुल मिलाकर करे इसुपी जो है अभी conjunction है थिक नहीं है चुकी लगातार ब्यान बाजी हो रही है तीनों पार्टी और ते और जिस तरह स पंजाब के मुक्वंत्री भगवत तीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेंजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आप बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथी ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमम ने दु आप बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जाड ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इसे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में चौदा लोग स्वा सीट भी बतमान में है अगुल मिलाकर अगर आप देखे तो बारा बीजेटी के बास है और दो एक कंगरेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट, छार सीट पर दावा कर रहा है, जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीडिपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है, अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग है कंगरेस के, मलिकार जुन खर गए, उनके साथ मुक्पंतरी चंपरी स्वरेन के साथ बाचित हुई थी, उनमें इनका जो सीट का दाव जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है, बिहार है, आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिये है, अभी चाकाई सी बिधायक है, जाकर मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो, कुल मिलाकर देखें तो च्छाक्टीत यहां दावा कर रहे है, बंगाल में दावा कर रहे है, उरिसा में भी दावा कर रहे हैं, अब देखें तो चीटो को लेकर निश्टी सवर पर जो इस्तिति हां बन रही है, आर जेडी भी अपने दावा का सूर मिल रा था नितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुक्वंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कोर नेरजन जारखन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानी लोगसबा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसबा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवक दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े हैं निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या और दो एक कंग्रेस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर साइए अभी कुछ दिन पहले देखें कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ग कंग्रेस के मलिक आरजुन खर गया उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बात्शीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाक्तीत यहां दावा कर रहा है बंगाल में दावा कर रहा है और मुक्तीत तीक नहीं है और जिस परसे इन्डिया कटबंधन का सूर मिल रहा था मितीज कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर्जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वो भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो पर नजब बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुडी वी आपको बता दे जहां लोग सभा चुनाओ जे-मम ने जारकन में छह सीटों पर दावा ठोका है जारकन में छह सीट के साथी ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जे-मम ने दुमकार, रा जेमेम ने सिर्फ जार खंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाव को ल चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में 14 लोग स्वाग सीट अभी बर्तमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंग्रि हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ा कि हैं कंग्रेस के मलीका जुन खर गया उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश फ़शा की्ह निर्दिय्य है अविक्व चकायis बिधायक है जारखन मुक्टी मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं, बंगाल में दावा कर रहे हैं, उरीसा में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो चीटों को लेकर निश्टी तोर पर जो इस्तितियां बन रही है और जिस तरह से इंडिया गटबन्धन का दूर मिल रहा था नितीज सुबार अलग हो गए है उधर ममता बनड़ जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंतरी भगमत सीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस सिद्धिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिलकुर निरेंजन आप इस प दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसमा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जे उन्जर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोगसमा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोगसमा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे फहले सीम चंपाई सोरे ने क कॉंग्रिस की आलाकमांट से मुलाकात की थी उस दरमियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के मांस है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेंड नमर पर चार लोग सो हमें सकेंड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट शार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्चा जो बाबूलाल मराणी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर रिक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अजधा कि हैं कंगरेस के मलिकार जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरी सोरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिसा है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ती निर्दलिये है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छाग सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं पूरीता में भी दावा करना है, अब देखें तो सीटों को लेकर निश्ची तवर पर जो सीटियां बन रही है, आरजेडी भी अपने दावा ठोकर रही है, तो कुल मिला करके इस्टिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है, चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है, तीनों पा रूख अपना लिए है, तो इस्टिया ठीक नहीं है, अब देखना है यहां है कि लगातार बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी खावर पर नजब बनाये रखे, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोक सबा चुनाओ, जेमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है, जेमेम ने जारकन में 6 सीट के साथ ही ओरिशा में 2 और बंगाल बिहार में 1-1 सीट पर दावा ठोका है, जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर भी दावा ठोक दिया है, आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन में बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है, इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ लड़ने की बात कही है, यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है, आपको बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है, इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस क आलाकमांट से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब छे सीटों पर दावेदाई ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़ेवें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की ग बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेश के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है विजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग तो हमें सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो कंगरेश के मलीकार जुन खर गए उनके साथ मुक्वंत्री चंपरिस्वरिन के साथ बात्चीत हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो पडूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमास्ति निर्दलिये है अब इस चाकाई सी बिधायक है जार्खन मुक्ति मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो च्छा सीट यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो इस तितियां बन रही है आर जेडी अपने दावा ठोक रहे हैं दो सीटों को लेकर के उधर पॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो कुल मिलाकर के इस चिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों को और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का तूर म पूरी खबर पर नजब बिनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्त की बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जेमेम ने जारकन में 6 सीट क पर दावा ठोक दिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारकन में बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसी के साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात क जही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से छे सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चंपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाका की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राची समफब दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन छे सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमें की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखन में 14 लोग स्वा सीट अभी बर्तमान में है अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरिस के पास है दूसरा जो राजमाल का सीट है वीजे हांज़ा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग स्वा में सकेड दूसरे नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरानी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीज को आसी निर्दलिय है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे हैं मंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों को लेकर के उधर कॉंग्रेस भी दावा ठोक रही है तो पुल मिलाकर के सीटी जो ह अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के और से और जिस तरह से इंडिया कटबंधन का सूर मिल रहा था अभी अलग रूख अपना लिए है तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुल नेरेजन आप इस पूरी खाबर पर नज़र बिनाये रखें बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी वी आपको बता दे जहां लोग सबा चुनाओ जे एमेम ने जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है इसके साथ ही जारकन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोग सबा सीट पर भी दावा ठोक दिया है आपको बता दे जहेमेम ने सिर्फ जहारकनी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जहेमेम ने पशिम बंगाल की जहार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यानि लोकसभा चुनाओ को लेकर जहेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बतादे लोकसभा चुनाओ में जहेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन आब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है राजी समवाग दाता निरंजन सिंग अधिक जानकारी के साथ जुड़े वें निरंजन 6 सीटों पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तेहो पाएगा देखिए यहां जो जारखड में 14 लोग स्वाग सीट अभी बतमाने है अग्पल मिला कर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कंगरेश के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है वीजे हांसदा वहां के सांसर है अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग सो हमें सकेड दूसरे नमर पर था यह कोडर्मा, घनबाद, हजारीबाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट चार सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पार्टी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोपाल और जो राष्टी अज़ाग कंगरेस के मली कार्जुन खर गए उनके साथ मुक्पंत्री चंपरिस्वरेन के साथ बाचित हुई थी उनमें इनका जो सीट का दावा है जो परूसी राज बंगाल है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमित कुमासी निर्दलिय है अभी चाकाई से बिधायक है जारखन मुक्ती मोचा के वहां से बिधायक थे हो पुल मिलाकर देखें तो चाक सीट यहां दावा कर रहे है बंगाल में दावा कर रहे है उरिता में भी दावा कर रहे है अब देखें तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है आर्जेडी भी अपने दावा ठोक रहे है दो सीटों को लेकर के उधर तो कुल मिलाकर के इस्तिती जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब्यानबाजी हो रही है तीनों पार्टियों के ओरते और जिस तरह से इंडिया गटबंधन का तूर मिलदा था नितीस कुमार अलग हो गए है उधर ममता बनर जी का रूख अलग है पंजाब के मुखंत्री भगमत तीमान का रूख अलग है वो अभी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना है यह है कि लगातार जो बिल्कुर निरेजन आप इस पूरी ख सीट के साथ ही ओरिशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखन की हजारी बाग और जमशित्पूर लोगसभा सीट पर भी दावा ठोक पिया है आपको बता दे जेमेम ने सिर्फ जारखन दी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है इसके साथ जेमेम ने पशिम बंगाल की जार ग्राम और इशा की मयूर भंज और क्योंजर सीट पर भी लड़ने की बात कही है यान लोकसभा चुनाओ को लेकर जेमेम की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की जाती है आप बता दे लोकसभा चुनाओ में जेमेम की तरफ से 6 सीटों पर लड़ने का दावा ठोका गया है इससे पहले सीम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर् पर दावेदारी पेश की गई है जेमेम की तरफ से क्या लगता है सीट का फॉर्मूला किस तरीके से तरह हो पाएगा देखिए यहां जो जारखण में 14 लोकसभा सीट भी बतमान में है अकुल मिलाकर अगर आप देखे तो 12 बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के प अमाद हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट पर दावा कर रहा है जारखन विकास मोर्जा जो बाबुलाल मरांडी का पाटी का मिले बीजीपी में हुआ है उनके सीट का जो दावा है उस पर विक्के जा रहा है अभी कुछ दिन पहले देखे कि बेनु गोप है और उरिता है बिहार है आपको याद होगा कि पहला बिधायक जो सुमीश कुमास्ति निर्दलिये है अभी चाकाई सी बिधायक है जारखन मुक्ती मोर्चा के वहां से बिधायक थे हो कुल मिलाकर देखे तो छाक्तित यहां दावा कर रहे हैं बंगाल में दावा कर रहे हैं उरिता में भी दावा कर रहे हैं अब देखे तो सीटों को लेकर निश्टी तवर पर जो सीटों कर रही है तो कुल मिलाकर के सीटी जो है अभी यहां ठीक नहीं है चुकी लगातार ब पंजाब के मुखंत्री भगमत सीमान का रूख अलग है वह भी अलग रूख अपना लिए हैं तो इस तितिया ठीक नहीं है अब देखना यह है कि लगातार जो बिल्कुर नेरजन आप इस पूरी खाबर पर नजब बनाए रखे बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए और इस वक्ती बड़ी खबर सियासत से जुड़ी भी आपको बता दे जहां लोग सभा चुनाओ जे एमेम ने ज्जारकन में 6 सीटों पर दावा ठोका है जारकन में 6 सीट के साथ ही औरीशा में दो और बंगाल बिहार में एक-एक सीट पर दावा ठोका है जेमेम ने दुमका, राजमहल, गिरडी और कोडर्मा सीट पर अपनी दावेदारी जताई इसके साथ ही जारखंड की हजारी बाग और जमशित्पूर लोकसभा सीट पर भी दावा ठोक दिया है। आप बता दे जमेम ने सिर्फ जारखंडी नहीं बलकि बिहार की जमुई सीट पर भी लड़ने के लिए दावेदारी जताई है। इससे पहले सीएम चमपाई सोरे ने कॉंग्रिस की आलाकमान से मुलाकात की थी उस दर्मियान सीट शेरिंग पर कोई बात नहीं हो पाई थी लेकिन अब 6 सीटों पर दावेदारी ठोकी गई है। अगल मिलाकर अगर आप देखें तो बारा बीजेटी के पास है और दो एक कॉंग्रिस के पास है दूसरा जो राजमहल का सीट है बीजे हांज़ा वहां के सांसर है। अगर बात करें तो सकेड नमर पर चार लोग तो हमें सकेड दूसरी नमर पर था ये कोडर्मा, घनबाद, हजारी बाग और चत्रा इन चार सीटों और दो सीट, छा सीट पर दावा करा जार्खन विकास मोड़ें।